हालो दोस्तों नमस्कार मैं है सूराच आप देख रहे हैं एटुजे ट्यूब चैनल इसे सभी का स्वागत है तो दोस्तों अभी मैं यह वीडियो बना रहा हूं अपने छट पे जो कि यहां पे काम चला है छट का आप सभी तंमल देखके समझें कि आप सभी को मैं इस वीडि मैं थोड़ा सा यहां का भी वीडियो दिखा दोगा भी मैं ब Says लगा खाओू चुम्त करिब पूरा 6 रिचा है तो मैं तो मैंने सहे लिट कुंटल लिया हैठी कुंटल में 1500 कंटल याण 150 kg 2500 सरिया है और 450 kg 300 सरिया है और यह जो परचाज कुंट्र सरिया है दिवाल 00945-centered के लिए लिया गया है और जो 300 सरिया बिच्छाने लिए लिया गया है जैसा कि मैंने बताया 500 150 kg-lyn 400 जरी जय्य Hybrid और वर भाननेEst है ठीड़ी समझ दिखांगे बताऊ तब आप समझ पाएंगे और दखिए सरीया कम जादा भी लगता है कि कैसे लगता है अगर आप चार बाई चार के इंच पर बांधेंगे तो ज्यादा सरीया लगता है तो मेरा पांच भाई 5 एक नौर्मिली जो होता है रेगलोर एक तरह से देखा जाए सरीया जो छट की ढ़ अगर मैं आपको दिखा दूंगा तो आप समझ पाएंगे आपको दिखा दूंगा तो कुछ आपको आइडिया हो जाएगा लेकिन जो मैं अभी बता रहा हूं वह बिल्कु ट्रू है और जब सरीया आया था तो तो पुरा विच्छान एक बाद करीब 25 से 30 किलोर सरीया मेरा बच गया है यह मैं जनकारी इसलिए दे रहा हूं अगर आप लो नहीं नहीं आइडिया तो आपको पता चल जाए कि 700 इसकार मेरा जो घर था उसको बनवाया तो इसमें मेरा इतना लगा मैंने जो मिस्तिरी थे यानि ठेकेदार थे उनसे मैंने बात किया सारी जनकारी मुझ कि यह सरीया को यूज करने बाद 30 किलो मेरा सरीया बच गया है मुझे यह लगा कि आप सब जनकारी क्यों देना चाहिए कि कि देखे जब मैं भी घर बनवा रहा था तो मुझे बहुत सारा डाव उड़ता कि कितना सरीया लगेगा कितना खर्चा जाएगा तो यही सब आपक अब जब बना के हो गया था 26 जिसमें मैंने कौर बलाग लिया था और बानने के लिए करीब लिया था आपको बता दे कि अगर आप जब भी सरीया लेने जाएक आपको टार भी लेना तो 700 स्कॉर में यह भी बताना चाहूंगा कि आपको तार कितना लगेगा तो तार मैं यह और फाइनली यह खाली सरीया उतार का गया था और साथ में कौर बलाग लिया था और आप खाली सरीया के बात करेंगे तो सरीया करी मुझे पड़ा था 24 जा च्छे सो पड़ा था तो अब मैं यहां दिखा दो कि जहां जहां मुझे लगा है उससे आपको अनुमान हो यह साइड में 300 सेता है आप इसके अंदर सजो देखें गें Sب 4 से लगा हुआ है इसके अंहे Schatt I 400 जाला सरीग इसके दमठ लगा बाकि इसके नीचे भी इप 40 सता लूड लगा हो है क्या अब प्लस ये the sasara मैं दिखा रहा है कूँ पुरा यह पूरा बिच्छा हुआ है आपको एक आइडिया हो जाएगा कि यह पुरा कितना मेरा लगा हुआ है इसके अंदर जो यह दिख रहे हैं आपको मैं दिखा दे रहा है यह 400 अवसरीया है अब बाकि यह तो यह इसके अंदर जितने भी मतब दिवाल के उपर है सब चार सुटावला सरीया लगा हूँ है इसकी जो गईपिंग देखर है यह करीब 5,5 का है अगर 4 बाई चार में बानेंगे तो आपका सरीया थोड़ा सा ज़्यादा लग सकता है तो अगर पांच बाइब पांच की साथ से एट लेके जाएंगे तो मेरा बता रहां पांच बाइब बाइब में लगा हुआ है जो मैंने बता दिया 24600 लगा हुआ है तो आई होप आप सब समझ गयेंगे कि इतना सारा मतब सासर उसकार फिर में आपको कितना सरीय लगए कितना पैसा लगेगा और हां क्यूंटल किसाब से आपको बता दूब कि मिझे बढ़ा था एक तालिस सो कुंटल पड़ा था तो आप जोड़ भी सकते सब्सक्राइब करना न भूलेगा चैनल पर नए हो तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब करेंगे और कुछ अगर आप हमसे क्वेश्चन करेंगे तो मैं जरूर आपको कमेंट में रिपलाई जरू करूंगा अगर आ हमें कमेंट करिए मैं जरूर प्लाई करूंगा तो मैं मिलता हो ले वीडियो में तब तक तक देखते रहे एक टूजे एक टीप चला टेप केर बाई बाई